चलाय लख्या देक्डिक बोड पेपर है हां नौवेम्बर evitar दोल सरत कंद फेपर होएं अस्य मार्काचा पहले गुदर किती मार्काचा होता शंक्भर मार्काचा पेपर होता बर्बर आता हाँता पुरिण अस्य मार्काचे पेपर है एक च्मधिए UMD दिललेट तुम्हाला बोडरमातवा च सःख बाब तमाकृत्डेक्स गालते हैं 먼저 सब्सक्राइन तुम्हास व dalत फेले चैसी चीम्हीं गोमक्तरों म्होएयरे तुम्हास पोडरमतव ऐद्यति गालतों सॉ्ठना नहीं सीनितर फेले चीम्हासी पोड़ेटों प्रश्णा तेच्छा मोदुन आकृता जसे दिले तस्या काड़ाएद दुस्री गोश्टवगा आकृता पेंच काड़ाएद पोड़ा निस पवश्ट सांगी दिले बर्पूर मोला पेंचल चा यूज करता तो पेंचल यूज नहीं कराइचा तुम्हाला फक्ता आनी फक्त मतलब क्या जो भी डाइग्राम रहेगी वह आपको क्या करना है पेन से निकालनी है उपयुजित लेकना तिल कुरुतिन साथी सुचना निविदन आकुरुति ची आवशकता नहीं तसे यह आकुरुति लिहुन गेहुने आता बगा जे प्रश्ण अस्तिल न ते प्रश्ण मेजमनें और दिलना से न तुमला आकुरुति आकालन ची गरत नहीं तुमला Ratajat x nation. कि आप प्रस्ण जो दिली रहा न काप चौता खुब मातवादा प्रस्ण है विभाग पाच उप्योजित लेकन प्रस्ण क्रमांक का पाच दोन सारांस लेकन या घटकान साथी घट्डे विभागातिल प्रस्ण क्रमांक मतलब क्या कोई विभाग पाच लेकर्ण इसमें आपको क्या लेकर प्रिष्णते लियात है। इसमें से आपको इसको राइट करना है तो बहुत सारे स्टुडेंट्स क्या करते हैं यहां पे भूल जाते और इसको छोड़ देती या फिर उनको समझ में नहीं आता मैंने पहले भी कहा है कि पेपर पैटरन जब अच्छे से बहाएट होता है तो अच्छे से हम लोग आंसर स आपके तरफ से बोड यह चाहता है कि कुछ नया अच्छा प्रेजन्टेशन हो पेपर में लेकिन यूर प्रेजन्टेशन शुड़ बी रिलेटेट तो बोड टरमसान कंडिशन जो बोड ने बता है वही करना है तो फिर आप कोई भी कलर का पेल लिके जाओ कैसी भी आप ल कोई क्या देखना है पूरा पेपर पैटन देखना है यह पूरा पेपर है ना फाइव डिविजन में डिवाइट किया गया है कितना फाइव डिविजन में विबाग वरन असेल दोन तीन चार अनि पाथ इस तरह से फाइव इसमें इसको डिवाइड किया गया है पहला आए आपको question number one two marks के लिए है अभी आपको यह जो diagram दिया गया है यह जो आपको diagram दिया गया है आप इसको इसी तरह से pen से निकालना है क्या करना है और presentation ऐसे करना है अभी इसकी ऊपर देखो second question दिया है also two marks के लिए दिया है कितने marks के लिए दिया है two marks के लिए अभी यह जो important question है बहुत सारे बच्चे इसको skip करते हैं लेकिन इसको लिखने का बहुत आसान थारीका है स्वर्मत तीन मास के लिए होता है अभी जो स्वर्मत है मतलब क्या यह खुद का personal response questions होता है अभी यहां पर बोर्ड क्या expect करता है आप कैसा भी लिखो कैसा भी मतलब आप negative लिखो positive लिखो वो खुद का आपका personal opinion होता है किसी और का नहीं होता तो आपका opinion क्या है बोर्ड यह लियाएका तुम्ही व्यवस्तित प्रेजेंट के लाएका मुद्यसुद पनी तुम्ही लिलाएका यह सगडागोस्टी बोर्ड बक्त मड़ून लीता ना तुम्हाला यह सगडागोस्टी व्यवस्तित निवनेट के पनाने आणि तुम्हों मत काहे तेस पस्ट रुपा मद मतलब आपका उपिनियन क्लियरली आपको वहां पर मेंशन करना होता है इसमें तब जाके आपको तीन मार्क मिलते हैं यह मत सोचो कि मैं अगर कुछ मेरा जो विचार है कुछ अलग लिकूंगा नेगेटिव लिकूंगा पॉजिटिव लिकूंगा तो बोर्ड मार्क नहीं दे मांक एक आपन ट्यास प्रकार चाहे याला पन साथ मार्क साथ किदी मार्क साथ मार्क साथ टोटल कितना मार्क से सेवन मार्क तो यह भी आपको तुमारे टेक्स्बूक में से जो लेशे ने उसी में से आएगा सेम वही रहेगा प्रश्ण क्रमांक एक दून मार्का साथ यस कर देखना है कि आपको परस्नल रिस्पांज पर लिखना है जिसमें पहले भी बताए आपको क्या करना खुद का ओपीनिल लिखना है जिसमें आपको clearly आपका thoughts देना है writing skill आपको देखना है काना मादरा, valenti, कुछ ना गलत हो इस तरह से आपको इसको clearly लिखना है अभी आता ही ये देखो अपठीद गद्या अपठीद का मतलब होता है कि unseen जो कि आपको कभी अपने देख रहे होगा बोर्ड अपने तरह से पैसे जोर आपको वे question देगा इसमें आप देख सकते हो प्रश्ण करमांक का 1E और आज हला ना इसमें कहाराएगा 2 मास के लिए और प्रश्ण करमांक का 2 अलसो 2 मास के लिए मतलब 4 मास के लिए यहाँ पर आता है मतलब क्या यह जो तुमको पूरा पैसेज दिया है न इसका आपको summary राइटिंग करना है वन थर्ड आपको पूरा लिखना है तो इसको आपको क्या करना है summary लिखनी है question number 5 और उसमें second number का question आता हो मैं अभी पद्द्य विवाग कविता पद्द्य विवाग में आपको क्या दिया रहेगा पोएम दिया रहेगा अब यह इस पोएम के ऊपर यह question है आपको दो पोएम दिये जाएगा दो पोएम के लिए आपको पूरा 16 marks के लिए पूरा आपको होता है पद्द्य विवाग अब वी देखो प्रश्ण क्लमांक का दू थीन ऊसा तरी मलब मतलू किंतना माक्स हो रहा है और यह यह अपल आत सकतwny जितने आपको अभंग का चत्प क्सक्र च्प पाइक बहुत हो लेना क्योंकि संतवानी से एक ना एक संतवानी आएगी इसमें तो संतवानी जितने भी पोईम रहेंगी बहुत अच्छे से आपको रीड करना है उसके उपर आपको questions and answers करने हैं अभी थोड़ा सा grammar के question आएंगे तो उसको उसका भी मैं short में solution बताऊंगा प्रस्तुत कवेति तिल शब्दान चाहर्थ लिया शब्दान चाहर्थ मंतलब क्या meaning of the word लिखना है शब्दयोंगी पाने पेक्षे सिस्टा है यह तुम्चा शंब्दात लिहा दोन मार्क हा प्रस्त क्रमांक दोन आ पुर्ण टोटल आट मार्काचा question असतो पर बने कितना 8 मास का question रहता है ये अभी हाँ पर आपको 2 poem दी जाएगी 2 poem में से कोई तो 1 लिखना है ये question बहुत सारे बच्चों को नहीं समझता 2 poem दिये है 2 poem में से कोई तो 1 poem को आपको select करना है 2 poem दिये है इसमें से आप कोई भी एक poem को इसके point वाइज आपको लिखना है अगर ये point होते हैं अगर आपको लगता है कि मुझे कुछ central idea डालनी है कुछ theme डालना है तो आप अपने ओन से डाल सकते हो लेकिन आपको point इनको पूरे इन सारे point को आपको cover करना है जवाब इसको लिखते हो तो right कविते ची ना हो कविते चाविश है poem में प्रस्तुत कविते तुन मिर्णारा संदेश मतलब ये central idea होगे काय संदेश मिर्थे तुमाला ते लिए आएचा है प्रस्तुत का विएता आवड़ नाचे कारन अपको क्यों अच्छी लगती है यो जो poems आपको क्यों अच्छी नहीं लगती इसके में आपको reason लिखने इसमें भी फिरसे आपका result आएगा कि क्यों नहीं अच्छी लगते तो आपको पूरा explanation です कुने ना पड़ेगा य्ये न애 अकॉर्डिंग डू जो दियाए वैसे को रॉप्णे मनस कुछ मतली को इसमें प्रस्तुत कवेते तिल दिलीला शब्दान चा अर्थ लिया आता है शब्दान चा अर्थ पुर्णा ये तो मी विभाक तिसरा मदे स्थूल वाचन आता है चा मदे स्थूल वाचन तुम्हाला पुर्णा अक्षर भार्ति मदे चार दिलीला है तेच्छा भाईगी तुम्हाला कुटले ही तीन प्रस्न दिलीला श्तात और टोटल मार्क आयत पुर्णा शिक्स मार्क्स एका प्रश्णाला तीन मार्क सेथ, कि त्या त्या प्रश्णाला तीन मार्क सेथ, त्या नुसर तुम्हाला ते सोड़वाई जाथ, चार दिनले तुम्हाला चार लेशन बैगे कुटले ही तीन पॉर्फेक्ली करा, एकदम पॉर्फेक्ली कि तुम्हाला आले मंजे तुम्ही वthen सोड़ू शकाल, तरत्यों लिवात अस्ताना, एक्चा मदे मिधे मिला रिक्माण करेल, तरत्यास तुल वाथ ना, मदे लेखकाच नाओ, लेखिकेच नाओ, त्या धड़ाच नाओ, त्या धड़ाच नाओ, कुटुन आनेला है, प्रस्तुच प्रस्ण हाल या धड़ाच तुना लेला है अस्त तुमी लिवुशक्ता आणि नंतर लिवात अस्ता ना वेवस्तित मुद्धे सुध पर्द दिने तुमाला आंसर कराईचे मजे तीन मारका सटेत मैक्सिमाम तुमाला 10 ओडितर लिवाईचे चे चे डिपेंड कारचा के प्रश्णा कुटला प्रकारचा दिने लिवा आहे अणि तो कसा लिवुशक्तों किती परंद लिवुशक्तों बरबरे cay अशा बदी दिन तुमाला प्रश्णा सोडवाई चा हे अग को ध्यान दर तुम्ही विवाग चार भाष आप्भीयास येचे मन तुमाला ग्रामार चे कोश्ण से न प्राइन आयात ग्रामर छी मतलत प्रस्वाइस से प्राइल वाक्टारस घ्राइस WILL देजा तैट। उद्गार वाचक वाक्य तो इच्छा दर्शक पढ़ने तो पन्ति तुमाला नहीं है तरहें वाक्यां चे प्रकर है तो बगा कैसा होता है इंग्लिश में जिस तरह से होता है उस तरह से हिंदी मराठी में भी होता है अगर एक क्वेश्चन मार्क आता है तो सिंपल इसको आधन्यार्थी वाक्य असे ते कसा उड़का है जो वो कैसे पैचानने का तो इसमें देखो यहाँ पे नका करा वगर आसे दिलील असते मजे आधन्या के लिल असते तभी ये जो सेंटेस है नम्मस्ती करूना का मंजे का है ती तो आधन्या के लिल आई शिक्षकांडी मजे आधन्या के लिल असल तर आधन्यार्थी वाक्य असेल सेकेंड बगा तेला दोर मारकात पूर्ण कंसा तेल सुचने नुशार वाक्य रुपांदर करा वाक्यांचा रुपांदर करने बगा आते ही जे वाक्य जे प्रकार बगितले नापन एचा वोदे प्रस्नार्थी वाक सब कहाँ लत्राइबर उत्या में प्रुपकास टैना सब्सक्राइबरम्टा मеньरेन का सब्सक्राइब लायों टेंग समस्तिक हुआ मों समस्तिक शांकेबर शो पूर्णाचा फूर्णा ग्रामणचा, जितका पन अक्षर भारती मदे, सगड पेश्य सार में पूर्णाचा फूर्णाचा तुमाला वेवकुसी दो, मझे sì पेपर मदे उटलीज घुष्ट तुम जिसकी पूर्णाँ प्रकार चाहे तो कसली हैचा आंसार थे सगड तुमा अगर आपको मराटी का सेंटेस लिखती हुए आता है ना तो अगर आपने उसका मिनिंग भी नहीं लिखा और डिरेकल आपने संटेस में उसको आंसर कर दिया तो भी आपको एक मास मिल जाएगा पैटन के नूसर आपको एक मास मिल जाएगा तो क्या करो एक ऐसा है कोई तो अगर आपको पता ने उसका मिनिंगे और आपको पता है कि अगर चलो मैं इसको सेंटेस में एक कॉमन सेंटेस बना उसमें डाल दो आथा बगा कवेद घे ने यहाच आर्ठ तुम्हाला माईतिनी थिचा ये शाने शंगला आकास ने कवेद घेतला लिए उशक्ता तुम्ही बढ़े भान ठेवने बढ़े पान ठेवने मझे गए जाने उटेवने सतर करानी आपन मोटेंची बोलताना भान ठेवावे लिए हैच तुम्ही जोकुन देने मझे गए समारपित करने बोड़ाची परिक्षा जोड़ेता स्विद्धार्ती स्वताल परिक्षे मदे जोकुन देता अभी आता हूं मैं आ बाशिक घटक अनवर आधरी बाशिक घटक मझे का है शब्द संपत्ति शब्द समुह बदल एक शब्द अच्छा सब्द समुह बदल एक शब्द ये वर्स तुमको बताता हूं मैं आपको पूरा संटेंज दिया जाए कैस तो कृतग्ण केले ले उपकार जी जानिव नस लेला कृतग्ण घटको न जाएगा कृतग्ण इस तरा से आएगा तो यह आपको रीड करना इसके लिए आपको वर्न मार्क्स लेगा यह आपके वचन ओड़का वचन मतलब क्या एक वचन अनेक वचन आता मराटी मदे जी मूला मराटी आतना ते तन्ना मी सांग तो वचन आनी लिंग एचन मदे खुप सोपस तो ओडखायला काय फर्मुलाव आपड़ाचा तर वचना मदे तुम्हाला माईजा फर्षी मजे का जला एक आणी जास्तस तिल तो फर्षा है आचा यह ची वाक्की बनवा चला ते लिंग ऊडखा वागिन काय सेल ना स्त्रिलिंग यह सेल वाग मंजे पुलिंग यह सतो पती पती विचारा काय सतो पुल्लिंग ये उसतो तदहेंग, लिंगा उसतत एका मारका अत्यवर्ण आट लैखन निया मनु सार लैखन करां आट आँज्य वें लैखन निया मनु सार अच्छुख शब्द वें गाजी राइट बोट जापन अमात्रा वेलांटी है न तेवे वोसल वरρωकाई तुमाला जनम दिवास हाचे न रहू कदी ये ना अक्षराचा शुरुवातीले ना पहली वेलांटी है थे नंतरमां दुसरी वेलांटी है थे मुझे रस्व दिर्गास थे लेतास्ताना तुमाला मी नेमी सांगत। जर तुमाला नाही समदला खिल बिल्ला कसले आईचा तर लक्षाट्यवा तुमी काय करता अप दुसरी वेलांटी टाकता ना तुमी काय करता अप दूसरी वेलांटी टाकता ना तुमी लक्षा टेवाचा पहली वेलांटी टेवाचा खिल कीची पहली वेलांटी बीचे पहली वेलांटी खिल बिल्ली नंत्रमां दुस्री दुस्री वेलेंटिनी स्थार्ट करेचा असले रस्ट समझल स्पैलिंग मिस्टिक ओनारने एचा मदे पन अलंकार पहला चाहे राइट विराम चिन्ने हेकुप मातवाचाहे विराम चिन्नान मदे हा बगा बोलना रेजी शब्द जशीजा तशे आपन ज यह का जाता है दोःघ्र अहुतरन चिन्न आयो जो द क्राना ये श्रय विराम ये उध्यार वाचिन्न और यह ये रहता है प्रस्णवाचक चिन्न विराम चिननांचा योगे बापर करा ताते प्रश्ण तुम्हाला दोन मार्ग ये आपको high- últimos dough鑼िगे कैमेलीयगे Easy enough तो यह Easy मार्श टोंचल ले आपको यह पूराका पूरा करके जाना है работать धूरान चिनचर्ण हग बभण कोटला है स्किल में आता है जिसमें आपको पहला जो आए गना प्रष्ण घ्र मांग रा पत्र लेखन काय से पत्र लेखन अशिल एचा मध रूण प्रकार चे पत्र दिली लेस्टत एक अउपचारी और अऊपचारी पत्र लेखना मध यहें डायग्राम करणे चे गरज़ नी याँ डा उपिचार्यक लिहाइचे त्युम्हrencyा चाहा इथम लेकन से तहांदि न में तुम्हक जरा प्रसंक्रम् Corporalincya पास सब्तक्रों सरा वह सब्स Quem शेडियर का वकित करें तो यह कोश्चं जरूर करो लेटर राइटिक छुट गया है तो मैंने जैसे बता है ना संटेज को कॉम्प्रेस करके लिख लो पटापट पटापट नहीं होता है तुमारा टाइम निकल गया इसमें टाइम मैनेजमेंट बहुत है बोड़न है कि मुझे टाइम ने मिला चलिए जाहराथ लेकना इसल तुमाला जाहराथ तैयर कड़ाट Вас तुमीं अश्या प्रकारटषी जाहराथ तैयर करेच ना तर समोर्चा विकती ते जसी वा चयं разм нек तसरे तल सलना तेचे मुद्य चे अधारीस तुमिा दुमचा पॉइंट आकायाचै ऐ knife काय दिलेले तुम आला Q positives lakshakot जाहिराच तैयार करा नि 사ले यह साहितिया चे दुकनात आकरषक जाहिरा तैयार करा अरकाया थे halit kaygley दुकना चे नाव और वहिश्ष्ट याणि e дум a tau पेंसिल का यूज़ मार्जिन को ड्रॉब करने के लिए तुम लोग मार्जिन करते न स्केच उसी के लिए करो यहां पे क्लियरली बोर्ड ने मेंचन के आया कि पेंसिल का यूज़ नहीं करने का अगर तुम करते हो तो वह तुम्हारी गलती माने जाएगी समझ में आया है तो यह गलती बिलकुल मत करना बात मी लेकना मदे तुम्हाला माईती है बात मी त्यायर केशी कराई ची बात मी दिट्ट पन ठापो शकता कि वह तुम्हारा ने का दी चोटी से हेडलाइन चोटी से असावी जासतों मोटी नसावी तेचे नंतर है राइट हैं साइड में आम चा बात मी दाराण कडू तेचे नंतर लेफ्ट हैं साइड परू स्टार्ड कराई चै पैसेज कराई गराद मतलब क्या पास टेंज करो लिखते समय महराठी में भी और सबसे इंपोर्डन है न कि जो जिसने कुछ वाक्य बोले है तुमारे स्कूल में कोई सेलेब्रेशन होता है और वहां पर में गेश्ट आते है और उन्होंने कुछ सेंटेंज बोले है कि अगर उन्होंने बोला कि जिसने का झातर बोले है तुमारे स्कूल में ग्या, जिसने की तुमोंने गेश्ट आता है और उन्हों करनें गोले कुछ शयिदेते है जितकत foster आतक कुर से लख्षात तो यह सारा यूज आपको करना है उसके बाद कथा लिकन के बाद तुम्हारे दिमाग में क्या स्टूरी बनती है अगर तुमको लगता है कि यह स्टूरी में बना सकता हो तो बनाओ ने तो स्टॉप हो जाओ बहुत सारे बच्चे स्टॉरी को आधे तक लिखते हुए आते हैं और उसमें के बाद उनको समझ में नहीं आते कि क्या करें और फिस्टॉरी वहीं पे छोड़ जाती जहां पर आपको मास्क काम हो जाते हैं और उसमें टाइम पास भी होता है तो जब तुम लोग कोई भी सिल इसमें से आपको कोई बें सॉल्फ करना है कि आपके लेकर मतलब क्या कि आपके उपर क्या सिह आहीं उस सितुईएशन का आपको पूरा है रैइटिंग करना एं त्र आत्म स्वतास उतर स्वता सुड्य हई स्वतालास सुड्या जाए घृकरласт मैद और त्या स्वतास चाहितां. लिखना है तो आपको आत्मकतन लिखो और प्रसंगा लेखन भी आप अच्छे से लिख सकते हो तो गाइस इस तरह से यह पूरा का पूरा एटी मास्क का पेपर हो गया है इसको बहुत अच्छे स्वाल करो कोई डाउट रहेगा तो यू कैन आस्क में थैंक यू